अपने स्क्रीन पे चल रहा है इस भ्यानक तस्वीर को पहले आप खुब गोर से देखिए आप देखिए किस परकार से दूद के टैंकर और सवारियों से बरे बस के बीच इतनी जोरदार टकर हुई जिसमें बस के परखचे उड़ गए बस के परखचे इस परकार उड़े कि बस के अंदर लगाया गया सीट बस के बाहर तूटके निकल पड़ा बस के अंदर सवार यात्रियों के सव सड़क पे एक दम एक लाइन से बिखरी पड़ी हुई थी और जिन जिन लोगों ने सबसे पहले इस तस्वीर को देखा वो सभी लोग तस्वीर को देखते ही बेहुस हो जा रहे थे और सबसे बड़ी दूख की बात या है कि इस सड़क दुरगाटना में पुर्वी चमपारंजीला के एक पूरे परिवार के लोगों की मौथ हो गई है अब ये कहानी मैं आपको बताऊंगा कि ये सब चीज हुआ कैसे इतना भीशन सड़क दुरगटना कैसे हो गया ये पूरी कहानी आप विश्तार से समझेए जिस बस के परखचे उड़े आप देख रहे हैं ये बस सीवर से दिल्ली के लिए रमाना हुई थी सीवर से जब खूली तो पुर्वी चमपारंजीला के फिरहारा के ये कही परिवार के आठ लोग इस बस में सवार होते हैं सवार होने के बाद वे लोग बस से यातरा करना सुरू कर देते हैं बस चलने लगती है रातरी में ड्राइबर गाड़ी का स्पीड जाता कर देता है तो कईये क्यातरियों न ड्राइबर को समझाने का प्रयास भी किया कि भाई साब आप गाड़ी अराम से चलाया किजिए लेकिन ड्राइबर किसी को सुनने का उत्यार नहीं था जब सुबह के पाँच बज रहते सभी यातरी फ्राटेदार निंद ले रहते तब उनको क्या पता था कि ये निंद जो है और ये मेरा बस में सोना मेरे जिंदगी का आखरी सोने का समय हो जाएगा समय ठिक पाँच बजते हैं उसी समय दूद के एक टैंकर से उसको ओबर टेक करने के चकर में बस का ड्राइबर टैंकर को इतना जोर्दा टकर मारता है कि टैंकर तो बीच हाईवे पे पलड़ता ही पलड़ता है साथ में सवारियों से भरे इस बस के परखचे हुई जाते हैं और उसमें एक के बाद एक करके टोटल 18 लोगों की आउन्दय स्पॉट मौत हो जाती है सडक से ले करके अस्पताल तक लाज से बिची हुई थी जिन जिन लोगों ने इस तस्वीर को देखा वो खूब फूट फूट करके रोए कुछ ऐसे भी लोग थे जो अपनों को ढूड रहते लेकिन मिलने का कोई याता पता नहीं चल रहा था उसमें चमपारन के यह कहीं परिवार की आठ लोग समारते जिसमें च्छा की मौत अंदय एस्पॉट हो गई और दो लोग जो है घाय लवस्ता में अभी जिन्दा बच गया जिनका इलाज बहतर तरीके सा अस्पताल में किया जा रहा है इस घटना की जनकारी जैसे उतर पर देश के मूँ के मंतरी के साथ ब्यार के मूँ के मंतरी और देश के परदान मंतरी को चला सबी ने सोक ब्यक्त किया ब्यक्त करते हुए परदान मंत्री ने परित परिवार को जिनके परिवार के लोग मरे हैं मतलब मृतक परिवार के ब्यक्ति को हर एक ब्यक्ति के नाम पे 2-2 लाख रुपए की मुआपजय की रासी की घोसना किया साथ में जो घायल है उनका बहतर इलाज हो सके इसके लिए उनको 50-50,000 रुपे केंद्र सरकार के तरफ से आर्थिक मदद भी किया जा रहा है कहानी पुर्वी चमपारन की यह याठ लोग जो उस बस में सवार हुए उसमें से घायल बचे लोगों ने बताया कि पहले हम ट्रेन से जाने के फिराक में थे लेकिन जब हमें ट्रेन का टिकट नहीं मिला तब हम बस की सवारी करना शुरू कर दिये और थिक 5 बजे इतनी भयानक सड़क हाथसा हुई जिसमें एक ही परिवार के 6 लोगों की निर्मम तरीके से मोध हो गई बाकिया मारा परियास प्रित परिवार से मिलने का भी होगा बाकिया पुरा का पुरा खबर मुतर परदेश के उनाओं से आपको बता रहेते उनाओं में इस भिशन सड़क हाथसे में टुटल 18 लोगों की अब तक जान जा चुकी है बाद बाकिये वीडियो देखके आपका बिचार का कता बताईएगा जाहिंद